स्टूडेंट्स, तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि किस तरीके से जो आपके क्वेश्चन है प्रश्न बैंक का हेलो एल्केन और हेलो एरिन वाला, मतलब कि कह सकते हैं यूनिट टेन का, ठीक है। तो इसमें एक क्वेश्चन पूछा है आपको, क्वेश्चन नंबर शायद ग्यारहवा है। तो इसमें एल्किल क्लोराइड के जलीय KOH से अभिक्रिया द्वारा एल्कोहल प्राप्त होता है, लेकिन अल्कोहलिक KOH की उपस्थिति में एल्किन मुख्य उत्पाद के रूप में प्राप्त होता है। इसको हमें बताना है। तो देखिए, एक तो रिएक्शन वाइज इस क्वेश्चन का सॉल्व होगा और उसके अलावा बता दें तो हम थ्योरिकल कर सकते हैं। इसमें से आपको एक चार नंबर का प्रश्न जो है वो पूछा जाएगा, तो चार नंबर के हिसाब से आपको दोनों करना चाहिए, लेकिन आपके एग्जाम पेपर में ऐसा क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। मतलब कि इससे क्वेश्चन होगा तो इसके साथ भी क्वेश्चन होंगे, जैसे कि ए बी सी डी उसमें ऐसे दिए गए हैं इस तरीके से। तो यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बता दूँ कि इसका जो सॉल्व है मैं आपको बहुत जल्दी प्रोवाइड कराने वाली हूँ। मतलब एल्किल क्लोराइड मतलब क्वेश्चन नंबर अलेवन का आंसर बता रही हूँ, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है इसका आंसर आपको हर जगह अलग अलग देखने को मिलेगा, इसलिए मैं बिल्कुल जो राइट आंसर है उसको आपको बता रही हूँ, ठीक है। तो उसको देख लीजिए और उसको कंप्लीट कीजिए। बाकी ये जो है आपके इनके आंसर्स तो सारे तैयार हैं, बाकी आप तक बहुत जल्दी पहुँचा दिए जाएंगे। तो देखते हैं, तो इसका आंसर हम दोनों तरीके से देखेंगे, ठीक है। आ, जैसे कि आपका जो अभिक्रिया आपको करनी है वो भी देखेंगे और जो आपको थ्योरी लिखनी है वो भी, या फिर आपको ये करेंगे तो चल जाएगा, बट आप दोनों कर दीजिएगा अगर चार नंबर में आ जाता है तब। देखिए, जल में KOH पूर्ण आयनित होकर OH माइनस आयन देते हैं, ठीक है। तो आपको याद कैसे करना है, आपको दोनों का लेवल बस इतना याद रखना है कि ये जो प्रबल नाभिक स्नेही होते हैं, कौन, एल्किल हैलाइड जो होते हैं, तो अब इनको हम एल्को ऑक्साइड कैसे होगा इसका ये आप इसमें समझ पाएंगे। देखिए, जल से क्यू, जल में KOH पूर्ण आयनित होकर कौन से आयन देते हैं, OH माइनस आयन देते हैं, और यह एक प्रबल नाभिक स्नेही होता है, ठीक है। या फिर कह सकते हैं कि प्रबल नाभिक स्नेही होने के कारण प्रतिस्थापन की अभिक्रिया के द्वारा एल्किल हैलाइड जो है एल्कोहल बनाता है, जो कि हमारे क्वेश्चन में है। और जस्ट इसके अपोजिट उसमें बात की गई है कि जो KOH है वो जलीय विलयन में घुलकर क्या दे रहा है हमें, अल्कोहल दे रहा है, लेकिन जो एल्को विलयन होगा KOH का, उसमें वह हमें क्या दे रहा है, वह हमें देता है C two H five O H ion. मतलब कि इसमें क्या हो जाएगा कि उसने हमें C two H five, C two H five O H में KOH एल्को ऑक्साइड आयन देता है। यह OH आयन की अपेक्षा और अधिक प्रबल होता है, मतलब जो आपको OH आयन मिल रहा है माइनस, ये इससे और भी अधिक अपेक्षा, मतलब कह सकते हैं कई गुना ज़्यादा प्रबल होता है। और इससे क्या होता है, नाभिक स्नेही है, अतः यह एल्किल हैलाइड से HCl का विलोपन कर एल्किन बनाता है। ओके, अगर इस रिएक्शन में देखा जाए तो पहली है आपकी जो जलीय वाली है और दूसरी एल्को वाली है, तो आप यहाँ जलीय और एल्को करके इसको इस तरीके से कर सकते हैं। और ये सेम आपका वही है जो मैंने आपको बताया, ठीक है, ऐसे ही आपको ये हो जाएगी। और इसके अलावा जो आगे के रिएक्शंस वगैरह प्रश्न पाएंगे जो सॉल्यूशन है वो आप तक बहुत जल्दी पहुंचेंगे, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ में।